Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूं Madhumitar. आज मैंने और एक न्यू रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ बंगाल का बहुत बढ़िया सा एक ट्रेडिशनल रेसिपी mutton करी का रेसिपी। mutton करी ऐसे सब लोग पसंद करते हैं, लेकिन मैंने आज जिस तरह की mutton करी बनाऊंगी, मतलब सिंपल घर का इंग्रेडिएंट से बहुत बढ़िया सा परफेक्ट ये रेसिपी बनेगा। सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। चलो फिर ये mutton करी का रेसिपी शुरू करते हैं। ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 500 ग्राम्स mutton लिया। mutton को पहले अच्छी तरह से धो लिया। अब मैंने इसके साथ मिला रही हूँ एक कप दही। दही को ज़रूर डालिए और इसको जब डालेंगे दही को अच्छी तरह से फेंट के उसके बाद डालना। मतलब 500 ग्राम्स mutton के लिए मैंने यहाँ पे 100 ग्राम दही डाल दिया। डाल देती हूँ थोड़ी सी हल्दी पाउडर और डालेंगे यहाँ पे थोड़ी सी मिर्ची पाउडर, डाल देती हूँ थोड़ी सी यहाँ पे धनिया पाउडर, थोड़ी सी जीरा पाउडर, मतलब थोड़ी थोड़ी करके मसाला मैंने डाल रही हूँ। और डाल देती हूँ यहाँ पे दो चम्मच सरसों की तेल। अच्छी तरह से मिला लेती हूँ, पहले मिला लेती हूँ, उसके बाद मैंने नमक डालूंगी। इस रेसिपी में मैंने ज़्यादा तेल मसाला यूज नहीं करूँगी, फिर भी बहुत बढ़िया सा टेस्ट आएगा। डाल देती हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक डाल के अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। मैंने इस mutton करी में ज़्यादा कुछ ऑयल मसाला नहीं डालूंगी, लेकिन फिर भी बहुत बढ़िया सा टेस्टी बनेगा। जो लोग तेल मसाला कम खाते उन लोगों के लिए तो बहुत ही बेस्ट है।
अच्छी तरह से मिलाने के बाद मैंने इस mutton को 10 मिनट तक ढक के रखूँगी, मतलब 10 मिनट मैरिनेशन करके रखूँगी। ऐसे हम लोग जब चिकन वगैरह बनाते हो ज़्यादा देर तक एक से दो घंटा मैरिनेशन करके रखती हूँ, लेकिन मैंने इसको इंस्टेंट बनाऊँगी। जब तक ये मैरिनेशन हो रहा है मैंने कढ़ाई में दो चम्मच ऑयल डाल दिया। दो
मैंने यहाँ पे सरसों की तेल यूज कर रही हूँ, क्योंकि ट्रेडिशनल जो ये रेसिपी होता है सरसों की तेल ही बना जाता है। मैंने दो चम्मच सरसों की तेल डालने के बाद यहाँ पे डाल देती हूँ आलू। ट्रेडिशनल ये mutton करी का रेसिपी में आलू डाला जाता है, तो इसीलिए मैंने आलू डाल दी। अब मैंने इस आलू को बहुत बढ़िया सा कलर लाने के लिए यहाँ पे डाल ली हूँ थोड़ी सी मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ी सी नमक। अच्छी तरह से आलू को फ्राई कर लेते हैं। आलू फ्राई करने के बाद क्या होगा, आलू का फ्लेवर भी बहुत बढ़िया सा आएगा और इसका जो कलर है वो परफेक्ट आएगा। तो इसीलिए आलू को पहले बढ़िया सा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दो मिनट फ्राई करने के बाद आलू का कलर भी चेंज हो गया और ये आधा फ्राई हो गया। अब मैंने इस आलू को उसी मैरिनेशन किया हुआ mutton के साथ रख देती हूँ। ये देखिए एक साथ में मैंने पूरा आलू को डाल दिया, पूरा आलू को निकाल लिया। अब मैंने उसी तेल में, मतलब आलू फ्राई करने के बाद जो तेल बचा हुआ था उसमें डाल देती हूँ कुछ खड़े मसाला। खड़े मसाला में है एक इलायची, थोड़ी सी दालचीनी और दो तीन लौंग।
खड़े मसाले में आप दूसरा कुछ मसाला भी डाल सकते हो, जैसे बड़ा इलायची और डाल सकते हो आपका ब्लैक पेपर, लेकिन मैंने सिंपल बना रही हूँ। डाल देती हूँ एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को पहले अच्छी तरह से भून लेंगे, इसमें क्या होगा, प्याज भी सॉफ्ट हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज होगा। ये वाला जो mutton का रेसिपी है, इसका बनाने का तरीका अलग होगा, क्योंकि ज़्यादा मसाला मैंने इसमें नहीं डाल रही हूँ, लेकिन प्रोसेसिंग टाइम अच्छी तरह से करेंगे तो इसका परफेक्ट टेस्ट आएगा।
ये देखिए प्याज सॉफ्ट हो गया। अब मैंने डाल दी यहाँ पे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छी तरह से इसको भी मिला लेती हूँ, मतलब थोड़ी देर तक पका लेती हूँ। ये मैंने सरसों की तेल यूज़ कर रही थी, इसीलिए थोड़ा सा इसमें झाग आ रही है। सरसों का तेल में बनाएंगे तो इसमें बहुत बढ़िया सा परफेक्ट फ्लेवर आता है। जो लोग सरसों का तेल नहीं खाते वो लोग नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में ये बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है। एक से डेढ़ मिनट तक तो ये प्याज और अदरक लहसुन को अच्छी तरह से भून लेती है। उसके बाद मैंने दूसरा मसाला डालूंगी। अब मैंने डाल दी थी इसमें दो बारीक के हुआ टमाटर पेस्ट। ये कच्चा वाला टमाटर को मैंने मिक्सी में डाल के पेस्ट बना लिया, ये बॉयल किया हुआ टमाटर नहीं है। अब मैंने इसी के साथ डाल देती हूँ थोड़ी सी नमक और डालेंगे थोड़ी सी मिर्ची पाउडर। और दूसरा कुछ मसाला मैंने नहीं डालूंगी, क्योंकि धनिया पाउडर, जीरा पाउडर मैंने पहले ही डाल दिया है। और ये वाला जो रेसिपी मैंने शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही सिंपल रेसिपी है। बनाने का जो प्रोसेस है थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन बहुत बढ़िया सा टेस्ट आएगा। ये देखिए सब मसाला अच्छी तरह से भुन गया। अब मैंने डाल देती हूँ ये आलू और ये mutton. इसका जो प्रोसेसिंग टाइम है थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, क्योंकि मैंने ये mutton करी जो बना रही हूँ कढ़ाई में बना रही हूँ। आप चाहे तो कुकर में भी बना सकती है, कैसे बना सकते हैं ये मैंने बाद में बताऊंगी। ये देखिए इसको मैंने अभी दो से तीन मिनट तक ढक के नहीं पकाएंगे। ढक के पकाएंगे तो क्या होगा, इसके अंदर से पानी निकलेगा और अच्छी तरह से भून नहीं सकते हैं। और इस रेसिपी में खास बात यह है, बहुत बढ़िया सा पहले mutton को भूनना पड़ेगा। mutton को तब तक भूनना पड़ेगा जब तक ना इसमें से तेल निकल के नहीं आ रहे। कम से कम सात से आठ मिनट तक बिना ढक के इसी तरह के मैंने अच्छी तरह से mutton को भूनूंगी। ये देखिए बढ़िया सा ऑयल निकल के आ रहे। अब मैंने इसको ढक देती हूँ और ढक के पाँच मिनट तक पकाऊंगी। पाँच मिनट के बाद देखिए ये ये mutton भी सॉफ्ट हो रहे, आलू भी अच्छी तरह से पक रहे। अच्छी तरह से एक बार मिला लेती हूँ ताकि इसमें पानी वगैरह भी नहीं डाली तो इसीलिए जल जाएगा। बीच बीच में ऐसे ही हिलाते रहना और भी ढक के इसको कम से कम पाँच मिनट तक पकाऊंगी। इस mutton को जितना बढ़िया सा भुनेंगे टाइम लेकर उतना बढ़िया सा टेस्ट आएगा। ये देखिए धीरे धीरे ढक के पका रही हूँ। इसमें क्या होगा, mutton भी बहुत बढ़िया सा भून रहा है और अच्छी तरह से पक रहा है। तब तक भूनना है जब तक इसका क्वांटिटी आधा ना हो जाएगा। इसीलिए देखिए और भी मैंने ढक के इसको पका रही हूँ, बीच बीच में ऐसे हिलाते रही हूँ। ये देखिए ये देखिए पंद्रह मिनट भूनने के बाद ये mutton क्वांटिटी में आधा हो गया, मतलब अच्छी तरह से भून गया और ये वाला mutton आधा पाक भी गया। मैंने कढ़ाई में बना रही हूँ तो इसीलिए mutton पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन भूनना बहुत ज़रूरी है। पंद्रह मिनट भूनने के बाद अब मैंने इसमें डालूंगी पानी। यहाँ पे मैंने गर्म पानी डाल रही हूँ।
दो से तीन कप मैंने गर्म पानी डाल दिया। आपका जितना पसंद है मतलब जितना ग्रेवी रखना पसंद है उतना ही पानी डालिए, लेकिन ये और भी थोड़ा देर तक तो पकेगा तो पानी कम हो जाएगा। इसी टाइम में मैंने एक साथ में डाल देती हूँ चार पाँच ये ग्रीन चिली और डाल देती हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। इसी टाइम आप चाहे तो इस वाला mutton को कुकर में ट्रांसफ़र करके दो सीटी लगा सकते हैं। ये डिपेंड करता है mutton का क्वालिटी के ऊपर। अगर mutton अच्छा होगा तो ये कढ़ाई में बहुत बढ़िया सा पक जाएगा। इसी टाइम कुकर में डाल के आप दो सीटी लगा सकते हैं, लेकिन पहले mutton को बहुत बढ़िया सा भून लेना है, उसके बाद ही कुकर में डाल के पकाना है। दस मिनट के बाद देखिए इसका क्वांटिटी बहुत ही कम हो गया और अच्छी तरह से mutton पक गया। कलर भी कितना बढ़िया सा आया। ये mutton बनाने के लिए कम से कम 30 से 35 मिनट टाइम ज़रूर लगेगा। अब मैंने यहाँ पे लास्ट में डाल देती हूँ थोड़ी सी, मतलब आधा चम्मच डाल रही हूँ घी और डालेंगे थोड़ी सी गरम मसाला। घी और गरम मसाले के साथ भी ये बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। गरम मसाला भी ज़्यादा नहीं डालेंगे। ये देखिए थोड़ी सी मैंने गरम मसाला डाल रही हूँ। अच्छी तरह से मिलाने के बाद और भी पाँच मिनट तक इसको ढक के रखती हूँ ताकि घी और गरम मसाला का फ्लेवर ये mutton के अंदर आ जाएगा। ढक देती हूँ और पाँच मिनट टाइम लगेगा क्योंकि mutton ऑलरेडी पक गया। ये देखिए पाँच मिनट के बाद मैंने दिखा तो रियली बहुत ही परफेक्ट टेस्ट भी आएगा, बहुत ही सुंदर कलर है। लास्ट में मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसको गर्मा गर्म सर्व करती हूँ। राइस के साथ तो ये बहुत ही मस्त लगता है, आप चाहे तो रोटी के साथ भी खा सकते हो। ठंडी होने के बाद ये mutton का जो ग्रेवी है थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर मैंने आलू डाली हूँ, तो इसीलिए अगर ग्रेवी पतला पसंद है तो पानी ज़्यादा डालिए, अगर कम पसंद है तो पानी कम डालिए। लेकिन इस तरह की अगर ग्रेवी बनाएंगे तो ये रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हो। कितना सिंपल रेसिपी है। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मेरा न्यू रेसिपी।